नमस्कार मैंने है राजबूत हर बार की तरह इस्टो टॉक पर लेकर आए हूं आपके लिए एक बहुत ही खास इन्फर्मिशन हो है आई-पियल से जुड़ी हुई इंडियन प्रिमियर लीग सीजन 15 26 मार्च से चुरू होगा 29 माई तब चलेगा अज इस वीडियो में हम बात करें कि IPL की मैच वहां कहां किंकिन जगहों पर खेले जाहेंगे तो इस से चार जगहों पर आपका CDS Association Stadium, तो इन चार जगह ओपर आपका आईविल के सारी मैचेस आपके खेले जाएंगे, अब टीम को दो ग्रुप्स में बाटा गया है, ग्रुप A में है, मुंबाइ इंडियन्स, कोलकता नाइट्राइडर्स, दिल्ली कापिटल्स, राजिस्थान रोयल्स और लखनो सूपर जा करेंगे, वहीं ग्रुप B के लिए, लीग का लीड, MS Dhoni, जो की चनाई सूपर किंग्स के हैं, वो करेंगे, सान्थी, आईपल 2022 में सभी टीमें चौदा मैच खेलेंगी, तो यह तो ओवरल इंफरमिशन हमने आपको दे दी, आईपल के बारे में थोटी बहुत चीज़े बत किस टीम का परफॉरमेंस कैसा होगा, फाइनल तक पहुंचेगी या नहीं पहुंचेगी, यह सारी बाते करेंगे, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, चनाई सूपर किंग्स की जिसके क्याप्टन है, MS Dhoni, याने की महंदर सिंग, धोनी जिनकी नाम राश्री है, तुला, चना कि यह जीत भीजाएं, याने के जीतने के चांसस बहुत जादा बन रहे हैं, तो यह बात होगा, चनाई सूपर किंग्स की, आप बात करते हैं, मुंबई इंडियन्स की, तो टीम मुंबई इंडियन्स के लिए, I feel 2022 के एक्सपेक्टिद कैप्टन रोहिच शर्मा हो सकते हैं जोतिश कैनुसार, अगर हम मुंबई इंडियन्स की नाम राश्री देखे तो वो है, सिंग और कप्तान, जो कैप्टन जो है रोहिच शर्मा, उनकी नाम राश्री तो ला है, धनुम और सिंग राश्री में शनी की यूती जो है, नौपंचा की योग बना रहे हैं, बहुत इसली आजार तो रही है कोलकाता नार्श्री तो कोलकाता नार्श्री का क्निया के साथ कन्या राश्री को सामना करना पड़ सकता है, लेकिन captain को लोगों के सांसा team का भी पूरा support मिलेगा. हाला कि chances कम हैं कि ये जो है final में अपनी जगे बना पाए Kolkata Night Fridays जो है इनकी जीत के chances average से अच्छे हैं. मतलब जीतने के chances average से ज़्यादा अच्छे हैं. तो ये हमने बताया आपको Kolkata Night Fridays के बारे में. अब बात करते हैं Royal Challenges Bangalore के बारे में. तो इसके captain के बात करें तो है Virat Kohli Royal Challenges Bangalore. तुला राशी के अंडर आता है. अब अगर हम देखें कि astrological calculation के according बात कर लें तो Virat Kohli की विशव राशी और team की तुला राशी है. तो IPL में ये टीम बेस्ट परफॉर्म करेगी जहां जीतने की बात करें तो कहीं न कहीं उनके हाथ से इस बार IPL बाहर जाता नजर आ रहा है ग्रहों की गतिक अनुसार. IPL के पूरे सीजन में लोगों के दिलों में अपनी खास जगह बना लेंगे मतलब जीते हैं न जीते हैं वो बात अलगे लेकिन दिलों में बहुत जगह बनाएंगे अच्छी popularity देगी. अब बात करते हैं दिल्ली कापिटल्स की तो आपको बता दें दिल्ली कापिटल्स के लिए एक्सपेक्टेड कैप्टेन रिशवपन्त होंगे दिल्ली कापिटल्स के अगर हम जोतिष चार्ट को देखें तो ये करक राश्री के अंडल आते हैं यहां रिशवपन्त की बात है तो वो कन्या राश्री है उनकी दिल्ली कापिटल्स की कुंडली में बिर्सपती ग्रह नौपंचांग योग बना रहा है यह टीम के लिए अन्पूल है उनके लिए फेवरेबल है आईपियो 2022 की प्रडिक्शन के अकॉर्डिंग हम देखें तो टीम के फाइनल में या कम से कम क्वालिफाय में होने वाली टीमों में से एक बनने की काफी चांसे हैं अब बात करते हैं अगले टीम की जो है राजस्थान रोयल्स तो अगर राजस्थान रोयल्स की हम कुंडली पे देखे या उनके हम इस्ट्रोजिकल प्रडिक्शन करें तो सबसे पहले इसके एक्सपेक्टेड कैप्टिन है संजु सैमसन संजु की कुंडली के अकॉर्डिक उनकी राशी कुंब है राजस्थान रोयल्स के चार्ट के अकॉर्डिक उनकी टीम के लिए तुला राशी है दोनो राशियां जो है शनी ग्रैसी, इस ग्रहों की फेवर्बिल करेंशन नहीं है इस साल इनकी फाइनल में पहुँचने के अगर चांसल देखे तो वो कम है तो ये बात हो गए राजस्थान रोयल्स की अब बात करते हैं पंजाब किंग्स की तो इस साल टीम के कैप्टन मयंग अगरवाल है और जोतिश के अपॉडिगर हम इनके टीम की राशी देखे तो वो है मिथुन टीम के कैप्टन की राशी कुम्ब है मिथुन राशी के साथ कुम्ब राशी का होना बता रहा है कि टीम एवरेज़ परफॉर्म करेगी साथ ही दोनों राशीयों के लॉर्ड जो है वो एक दूसरे के साथ close connection बनाएंगे इसका मतलब यह है कि टीम लोगों के expectation को पूरा करने में सफल नहीं होगी लोग उनसे जादा expected करेंगे और वो उतना पूरा नहीं कर पाएंगे तो chances come है कि Punjab Kings final में अपनी जगे बना पाएगी या अच्छा perform करेगी तो यह हो गई पंजाब Kings की बाद अब बात करते हैं Sunrisers हैदराबाद की तो Sunrisers हैदराबाद के expected captain जो है केन विलियमस होगे Sunrisers हैदराबाद की राशी कुम्भ है जो इसके captain केन विलियमस की राशी भी है यानि दोनों के राशी सेम है तो यह बताता है कि टीम एवरेज से अच्छा perform करेगी टीम के चार्ट में शडाश्टक योग है जो कि एक अश्चुभ योग है और टीम मिले जो ले रिजल्ट दे सकता है ओवराल कैलकुलेशन के बेसिस पर यह कह सकते हैं कि टीम के जीतने की ज्यादा चांसे नहीं है यह भी चांस कम है कि वोई क्वालिफायर में भी अपनी जगा बना ले अब बात करते हैं गुजराग टाइटन्स की तो गुजराग टाइटन्स के एक्सपेक्टेड कैप्टन हार्डिक पांडिया होंगे हाला कि अगर हम देखे तो राशित खान और शुर्मन गिल के नाम पर भी चर्चा हो रही है तो इस्ट्रो लॉजिक एकॉर्डिक टीम हैंडलिंग के लिए बेस्ट रहेंगे हार्डिक पांडिया यह इनकी राशी जो है कर्क है कर्क राशी केंडर रहते हैं कॉंडली में शुक्र की महादश्रा चल रही है जिससे हार्डिक अपने टीम मेंबर्स को सही गाइडन्स दे सकते हैं और अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं अब अगर बात करें लखनो सूपर जाइंट्स की तो गुजराट टाइटन्स की तरह लखनो सूपर जाइंट्स भी एक नई टीम है और अगर हम रिपोर्ट के कॉर्डिंग देखें जो इनकी चार्ट्स बन रहे हैं चांसे अधिक है कि केल राहूल जो है इसके कैप्टन होंगी केल राहूल तुलाराश्वी केंडर राते हैं और उनकी कुंडली में शश योग है और उनकी कुंडली में शनी महादर्शा के साथ है यह बताता है कि अच्छे डिसजन लेने में काफी आपको मदद करेगा जहां तक टीम की बात है तो पूरे टोनामेंट में अच्छा परफॉर्म करेंगे वहीं उनके लिए फाइनल में पहुंचने के 70-30 चांसे हैं तो हमने इस वीडियो में जाना कि सारी टीम कैसा परफॉर्म करेंगे आपको एक बार फिर से बता दो कि जो हमने इंफॉर्मिशन दी है वो टीम की चार्ट और जो क्याप्टन्स हैं उनकी कुंडली के बैसिस पर आपको दी है बाकि अभी आई-पेल आने वाली है तो हम पर वीडियो के माने हम सब को चान कारी देंगे तो फिल्दाल इस वीडियो में इतना ही बाकि हम सभी टीम को अच्छा परफॉर्म करेंगे अच्छे से खेले तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार